Hey everyone, welcome back to your channel D Pharma Easy Note. This video is D Pharma second year student, subject is a pharmacology and toxicology. तो टॉपिक जैसा कि आप देख रहे हैं यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों में डिस्कस करेंगे, जिससे अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो भी आपको समझ में आएगा, अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तब भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो ये टॉपिक के लिए दीक्षा ने बहुत कहा था मुझसे, पहले तो मेरी तबीयत ख़राब थी इसलिए नहीं बना पाई, लेकिन अब मैं ठीक हो गई हूँ तो मैं उस टॉपिक का वीडियो बना दे रही हूँ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दीक्षा इस टॉपिक को, जिसका आपको बहुत देर से वेट था, ठीक है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, सबसे पहले तो इसके टॉपिक के बारे में जानते हैं। इन्फेक्शन मतलब किसी भी पार्ट पे जब घाव हो जाता है किसी इंसेक्ट के कारण तो फिर उसे इन्फेक्शन कहते हैं। ट्रैक मतलब रास्ता, जिस ट्रैक से वो इन्फेक्शन गो अवे कर रहा है उस ट्रैक को, उस रास्ते को ट्रैक कहते हैं। और यूरिनरी का मतलब तो आज सब लोग समझते हैं, यूरिन, ओके, जो हमारी बॉडी से थ्रो आउट होता है। तो हमारी बॉडी में जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो जाता है उसके बारे में हम लोग समझेंगे। और चलिए अब पहले तो हिंदी में समझना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हाँ, यहाँ पे एक पॉइंट और है जो कि आप देख रहे हैं, UTI is a common disease. UTI is a common disease disease at all age. ये इन्फेक्शन किसी एज, जेंडर, मेल या फीमेल पे मैटर नहीं करता है, ओके। अब आइए आगे बढ़ते हैं, हम लोग हिंदी का कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं। जैसा यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स, ठीक है। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको सबसे पहले हेडिंग डालनी है डेफिनेशन की और लिखना है एंटी माइक्रोबियल ड्रग का यूज जब ओरल किया जाता है तो इन ड्रग्स की सांद्रता केवल यूरिनरी इन्फेक्शन के लिए ही उपयोगी होती है, यूजेबल होती है, ठीक है। एंड इनका इफेक्ट पूरी बॉडी पर नहीं होता है। जब हम लोग इस ड्रग का यूज ओरली करते हैं तब इसके बारे में बताया गया है, ठीक है। पूरी बॉडी पर इनका इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये किडनी ट्यूबलर के लिए कंसंट्रेट होती हैं एंड लोअर यूरिनरी ट्रैक में उपयोगी यूजेबल होती हैं, ठीक है। इनका, इस ड्रग का यूज यूरिनरी antiseptic ड्रग्स कहलाता है। इस ड्रग को यूज करने से यूरिनरी antiseptic ठीक हो जाता है, ये यूरिनरी antiseptic कहलाता है। यूरिनरी antiseptic निम्न है, मतलब ये यहाँ पे क्लासिफिकेशन दिए गए हैं तो आपको इस तरह क्लासिफिकेशन नहीं लिखना है, ठीक है। आइए देखते हैं कि क्लासिफिकेशन किस तरह लिखना है। I hope आपको इतनी डेफिनेशन अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं तो इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके लिख सकते हैं। हिंदी में लिख से पढ़ रहे हैं तो फिर बहुत ही आसान भाषा में लिख सकते हैं। की हेडिंग डालने से पहले आइए कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर करते हैं। और ये मेरा फ़ोन जो बार बार बंद हो जाता है, इसके ऊपर मुझे बहुत गुस्सा आती है और इससे आपसे और मुझसे बेहतर कौन जानता होगा कि कितनी प्रॉब्लम आती है इस वीडियो को बनाने में, ठीक है। देखिए टाइप्स कितने होते हैं, जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है वो कितने टाइप्स का होता है, आप ये पॉइंट डाल के लिख सकते हैं, इससे टीचर्स को आपकी कॉपी देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। अभी वहाँ पे पढ़ा था lower urinary tract infection and upper urinary tract infection, तो यहाँ पे ये मैंने UTI शॉर्ट में लिखा है, आप पूरा अपने एग्जाम वाली कॉपी पे लिख दीजिएगा। इनके सिम्टम्स देखते हैं कि UTI के सिम्टम्स क्या रहते हैं। लोअर UTI में बर्न एंड पेन का सिम्टम्स होता है और अपर UTI में pain, tenesmus upper back side, headache, fever, go and come fever जाता आता है, नोजिया और वॉमिटिंग जैसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब हेडिंग डाल लीजिए आप क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, एक है बैक्टीरियोस्टैटिक और सेकंड है बैक्टीरियोसाइडल। बैक्टीरियोस्टैटिक क्या करता है, बैक्टीरिया को किल करता है, बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है बट बैक्टीरिया को किल नहीं करता है। और बैक्टीरियोसाइडल क्या करता है, बैक्टीरिया को ही किल कर देता है, ठीक है। अब इनके क्लासिफिकेशन देखिए, सल्फोनामाइड है, डॉक्सीसिलिन है और नाइट्रोफ्यूर नाइट्रोफ्यूरोटोइन है और बैक्टीरियोसाइडल में क्लोट्रीमाजोल, एम्पीसिलिन और एजिथ्रोमाइसिन जैसे ड्रग्स का यूज़ किया गया है। और upper anti urine urinary antiseptic की जो ड्रग्स हैं उनको देखिए, नैलिडेक्सिक एसिड और मेथामेलिक एसिड, ठीक है। तो ये हो गया इनका क्लासिफिकेशन। अब आइए कुछ जो ये ड्रग्स हैं उनकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो कि पूछी गई हैं हमारे एग्जाम पेपर में, इन ड्रग्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। नाइट्रोफ्यूरेंटाइन हेडिंग डाल लीजिए और लिखना स्टार्ट करिए। Broad spectrum drug, it is a broad spectrum drug and इसका यूज माउथ से किया जाता है, ठीक है, ओरली ओरली किया जाता है एंड या शीघ्रता से मतलब एब्जॉर्ब हो जाती है, फास्ट एब्जॉर्बेशन है इसका। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में यूरिनरी antiseptic के रूप में इनका यूज़ किया जाता है या वाटर में सॉल्युबल हैं एंड अधिक मात्रा में इनका यूज़ करने पर बैक्टीरियोसाइडल के रूप में ये वर्क करती हैं। तो ये हो गया इनका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। और इनके साइड इफेक्ट देख लीजिए क्या है, हेडेक, ड्राउजीनेस और ये सारे इनके रेसेस, इनके साइड इफ़ेक्ट हैं, ठीक है? तो ये लिख लीजिएगा आप। अब देखिए सेकंड नंबर में ड्रग में क्या लिखा हुआ है, तो आप इसको एकदम ऐसे ही नहीं, थोड़ा सा अपनी कॉपी पे अभी नोट्स टाइप का बना लीजिए और फिर अच्छे से थोड़ा सा डिस्क्राइब करके डिस्क्राइब करके बड़ा बड़ा करके लिखिएगा, ठीक है? क्योंकि एग्ज़ाम में हम लोग जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तो मेन मेन पॉइंट याद होना चाहिए और आगे तो बड़ा आके लिख ही सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट ड्रग के बारे में, नैलिडिक्सिक एसिड के बारे में। It आ it is a urinary it is a urinary anti infection drug या रंगहीन हल्के कलरलेस एंड हल्के पीले रंग की येलोस येलोइश क्रिस्टलिन पाउडर होता है, ठीक है। ये ड्रग कैसी होती है? कलरलेस येलो क्रिस्टल पाउडर होता है। या जल में आप इनसॉल्युबल होता है, वाटर में इनसॉल्युबल होता है, या जीआईटी यूआईटी इन्फेक्शन में इनका यूज़ किया जाता है। इनका यूज़ ओरली होता है, पर शीघ्रता से ये ऑब्जर्व होती हैं, ठीक है, ऑब्जर्व अच्छे से होती हैं एंड किडनी द्वारा इनका एक्सक्रिएट होता है, उत्सर्जन किडनी से ही इनका होता है। इनके साइड इफेक्ट नोजिया, वॉमिटिंग, ये सब लिख लीजिएगा, ठीक है, सारे। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please do like, share and subscribe this channel. Thank you, take care, I meet to next video. अगर दीक्षा की तरह आपका भी कोई टॉपिक है तो फिर आप कमेंट करिए, आपका भी वीडियो बन जाएगा। Thank you, take care, I meet to next video. Diksha.